नमस्कार, आप देख रहे हैं StoryHow लाइव, मैं हूं भाग्यश्री। चलिए आज की क्या अपडेट्स हैं इस पर हम एक क्विक नज़र डालेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कोरोना की। कोरोना की स्थिति इस वक्त क्या है और अभी के क्या बड़ी खबर है। लेकिन अभी जो पहली अपडेट पाकिस्तान से है वो मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का एक विमान कराची एयरपोर्ट से के पास ही लैंडिंग करने के पहले क्रैश हो गया। लाहौर लाहौर से उड़ान भरी थी इस फ्लाइट ने और इस प्लेन में बताया जा रहा है कि लगभग नब्बे से ज़्यादा लोग थे और एक काफ़ी रिहायशी इलाके में ये प्लेन क्रैश हुआ। और अभी तक बहुत ज़्यादा अपडेट नहीं, लेकिन कहा जा रहा है कि शायद बहुत लोग इसमें नहीं बचे हैं, जो अभी की बड़ी खबर। इसमें निन्यानवे यात्री जो थे सवार थे और ये पूरा का पूरा विमान जो है वो कराची एयरपोर्ट के पास लैंडिंग के पहले क्रैश हो गया, जो इस वक्त की अपडेट है, जिस पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने जांच के आदेश के जारी कर दिया और कहा है कि वो दुखी और हैरान है इस तरह की घटना पर, और साथ ही उन्होंने दुख जताया है इस, इस घटना के पीछे। दूसरी तरफ देखिए, दो दिन पहले जिस तरह का तूफान, खतरनाक खतरनाक भयावह तूफान बंगाल और उड़ीसा को झंझोरता हुआ निकला, amphan की बात कर रही हूँ मैं, भारी मात्रा में बंगाल को नुकसान हुआ इस तूफान के बाद। कई लोगों की जान गई है, तकरीबन अस्सी लोग बंगाल के अलग अलग हिस्सों में हैं जिनकी जान गई है, उड़ीसा में कुछ लोगों की जान गई है। जिसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बंगाल और उड़ीसा के हवाई सर्वे पर आज पहुंचे और मुख्यमंत्री जो हैं बंगाल की ममता बनर्जी के साथ उन्होंने एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और इस तूफान को लेकर जानकारी दी और कहा कि नुकसान काफ़ी बड़ा हुआ है और उन्हें बेहद दुख है इस पूरी घटना का, और उन्होंने मुआवजा देने की भी बात कही है पीड़ितों के लिए, जो मृतक हैं उनके परिवारों के लिए। और साथ ही उन्होंने कहा कि इसके बाद वो उड़ीसा का भी हवाई सर्वे करेंगे और इस मुश्किल के वक्त में वो बंगाल और उड़ीसा के साथ हैं। और pm modi ने तकरीबन हज़ार करोड़ रुपए की मदद की घोषणा की इस घटना के बाद जो हवाई सर्वे उन्होंने किया। और इस पूरे सर्वे के दौरान बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी थी। तो कहीं ना कहीं कोरोना के वक्त जो तलखी देखने को मिल रही थी राजनीतिक पार्टियों में, राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच, वो कहीं ना कहीं इस तूफान के बाद कुछ कम होता नजर आया और ये दिखा कि बंगाल की बंगाल सरकार और केंद्र सरकार इस मुश्किल वक्त में एक साथ आकर काम करने की कोशिश कर रहा है ताकि लोगों की मदद की जा सके। और इमरजेंसी फंड का ऐलान जो किया है प्रधानमंत्री मोदी ने, जिसमें हज़ार करोड़ की मदद बंगाल को देने की बात कही गई है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये स्पष्ट नहीं है कि ये एडवांस होगा या पैकेज है। और जितनी भी जानकारी है वो उन्होंने कहा है कि वो जल्द ही डिटेल्स जो है सरकार को भेज देंगे। और बशीरहाट में जो प्रभावित इलाके थे उसका हवाई दौरा उन्होंने किया। उसके बाद उन्होंने एक समीक्षा बैठक भी की और कहा कि इस वक्त दोनों सरकारों को साथ में काम करने की ज़रूरत है। तो उन्होंने कहा है कि घरों के अलावा जो कृषि, बिजली और अन्य क्षेत्रों को नुकसान पहुँचे उसका भी आकलन किया जाएगा और इस वक्त पूरा देश और बंगाल के साथ है वो और जितनी भी ज़रूरत होगी वो डेफिनेटली प्रोवाइड करेंगे। तो ये एक अच्छी पहल थी सरकार के द्वारा। प्रधानमंत्री तकरीबन तिरासी दिनों के बाद दिल्ली से बाहर निकले और सीधा बंगाल के हवाई सर्वे के लिए गए, क्योंकि इस वक्त उनका वहाँ जाना बेहद अहम था। और दूसरी तरफ कांग्रेस प्रवक्ता संजय झा कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। उन्होंने खुद को घर में क्वारंटाइन कर लिया, जो अभी की अपडेट हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। दूसरी तरफ देश भर में आज से काउंटर टिकट मिलना शुरू हो गए हैं। अभी तक ऑनलाइन या वेब के ज़रिए ही टिकट बुकिंग कराई जा रही थी रेलवेज़ की, लेकिन अब टिकट काउंटर से भी टिकट मिलना जो है वो शुरू हो चुका है। अगर हम कुल संख्या की बात करें तो काफ़ी तादाद में संख्या बढ़ रही है। इस वक्त हमारे देश में संख्या एक लाख अठारह हज़ार चार सौ सैंतालीस है, जिसमें से छियासठ हज़ार से ज़्यादा एक्टिव केसेस हैं, पैंतीस सौ से ज़्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई है, जो कि अभी की अपडेट है। हम फ़िलहाल अभी ये अपडेट देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ और अपडेट हम उस पर भी एक बार नज़र डालेंगे। गौतम बुद्ध नगर से आज पाँच और कोरोना पॉजिटिव मिले हैं और नोएडा में जो कुल कोरोना पॉजिटिवों की संख्या है वो 307 हो चुकी है। तो इस वक्त यूपी में स्थिति बहुत अच्छी होती हुई नहीं दिख रही है। दूसरी तरफ गाजियाबाद को एक बार फिर से ऑरेंज जोन से निकालकर रेड जोन पर कर दिया गया है। आगरा, नोएडा, मेरठ ये सभी रेड जोन में चल रही हैं। हॉटस्पॉट्स भी बढ़ गए हैं गाजियाबाद में और जो कंटेनमेंट एरिया है वो भी बढ़ा दिए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने जानकारी दी है कि महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, बंगाल और दिल्ली में कोरोना से 80 प्रतिशत मौतें हुई हैं। और आईसीएमआर ने ये भी जानकारी दी है कि आज चौथा दिन है जब एक दिन में एक लाख से ज़्यादा कोरोना टेस्ट भी करवाए गए हैं। और बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना ने भी पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी से बात की है और तूफान पर चर्चा हुई है, क्योंकि ओडिशा और बंगाल के बाद ये तूफान जो है वो बांग्लादेश में एंटर किया है। उत्तराखंड से भी देखिए कोरोना के पाँच नए मरीज मिले हैं और इस वक्त उत्तराखंड में संक्रमितों की संख्या एक सौ इक्यावन हो चुकी है। और दूसरी तरफ यहाँ पर देखिए अपडेट क्या कुछ और मिल रहा है, कांग्रेस प्रवक्ता को लेकर तो मिली है। भारतीय रेलवे ने 21 मई तक कुल 2317 ट्रेन चलाई है, 31 लाख यात्रियों ने यात्रा किया है। सीबीडीटी ने 1 अप्रैल से 21 मई के बीच छब्बीस हजार दो सौ बयालीस करोड़ रुपए के टैक्स रिफंड जारी किए हैं।
कर्नाटका से भी खबर है, कर्नाटक में भी 105 नए कोरोना पॉजिटिव केसेस हैं। दिल्ली की बात करेंगे तो पिछले 24 घंटे में दिल्ली में 660 नए कोरोना पॉजिटिव केसेस हैं और अब तक 12,319 लोग इससे इन्फेक्टेड बताए जा रहे हैं। आंध्र प्रदेश की बात करेंगे, आंध्र प्रदेश में भी बासठ नए कोरोना पॉजिटिव केसेस हैं और अब तक आंध्र प्रदेश में 2514 संक्रमित हो चुके हैं। घरेलू विमानों की टिकट बुकिंग जो है आज दोपहर से शुरू हो चुकी है। तो जो फ्लाइट्स की सेवाएँ हैं जो 24 तारीख से शुरू होने जा रही हैं उसकी टिकट बुकिंग आज दिन से शुरू हो चुकी है। और कल दोपहर एक बजे विमानों के संचालन से जुड़े सवालों पर केंद्र मंत्री हरदीप पुरी लाइव जुड़ने वाले हैं लोगों के साथ और अपने सवाल आप वहाँ पर रख सकते हैं। ऑल राइट, यहाँ पर कुछ और अपडेट है आरबीआई की तरफ से। लोन मॉनिटेरियम में तीन महीने की मिलेगी राहत। Lockdown में मांग और उत्पादन दोनों में कमी आई है, आरबीआई का कहना है। बिजली, पेट्रोलियम और खपत में काफी कमी आई है। आरबीआई ने यह भी कहा है कि देश में निवेश को लेकर काफी कमी आई है। छह बड़े प्रदेशों में औद्योगिक उत्पादन ठप हुआ है। रेपो रेट में चालीस बेसिस पॉइंट की कटौती की गई है। ब्याज दर में शून्य दशमलव चार प्रतिशत की कटौती है। रिवर्स रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं है। सोनिया गांधी ने आज सत्रह विपक्षी दलों के साथ चर्चा की है कोरोना संकट को लेकर, जो अभी तक के हम अपडेट्स देख रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आ, लगातार कुछ इस तरह की ही खबरें हैं और आ, कोरोना के जो हालात हैं वो बहुत अच्छे होते हुए नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि लगातार स्थिति जो है वो बिगड़ती जा रही है, मामले बढ़ रहे हैं और केंद्र सरकार के साथ तमाम राज्य सरकारें कोशिश में हैं कि आखिर कैसे इन चीज़ों पर काबू पाया जा सके। देखिए केरल में भी एक दिन में बयालीस कोरोना केसेस सामने आए और इस वक्त राज्य में 732 मामले कोरोना पॉजिटिवों की हो चुकी है। तो हम यही देख रहे हैं कि लगातार हर एक क्षेत्र से जो इस तरह की खबरें हैं वो बढ़ती जा रही हैं। सोशल मीडिया पर भी क्या कुछ अपडेट है, हम इस पर भी नज़र डालेंगे। और देखिए स्वास्थ्य मंत्रालय का भी प्रेस कॉन्फ्रेंस शाम चार बजे से था। दूसरी तरफ यहाँ से तस्वीरें जो हम देख पा रहे हैं, बीएसएफ में 24 नए कोरोना पॉजिटिव केसेस रिपोर्ट हुए हैं पिछले 24 घंटे में और फिलहाल बीएसएफ में जो टोटल कोरोना पॉजिटिवों की संख्या है वो 108 हो चुकी है। और वंदे भारत मिशन के तहत लगातार फ्लाइट्स जो हैं वो लोगों को लेकर आ रही हैं। एक बहुत ही स्पेशल फ्लाइट जयपुर आई है यूके के लंदन से, जो तमाम एक सौ उनचास भारतीय वहां फंसे थे उनको लेकर। दूसरी तरफ चंडीगढ़ एयरपोर्ट की तस्वीर है जहां पर केसेस हम देख रहे हैं। चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर किस तरह से अरेंजमेंट्स किए गए हैं, लोगों को वापस लाया जा रहा है। दूसरी तरफ यहाँ पर उत्तर प्रदेश से अपडेट है कि उत्तर प्रदेश में जो टोटल एक्टिव केसेस हैं कोरोना पॉजिटिवों की वो दो हज़ार 243 हो चुकी है, जिसमें दो और लोग टेस्ट के टेस्ट पॉजिटिव पाए गए हैं पिछले 24 घंटे में। दूसरी तरफ 138 लोगों की जान गई है, तो वहीं 3238 लोग इससे रिकवर हुए हैं। तो ये उत्तर प्रदेश की तरफ से जानकारी दी है। साथ ही ये भी कहा जा रहा है, उत्तर प्रदेश के चीफ सचिव ने ये भी कहा है कि अठारह दशमलव दो चार लाख जो प्रवासी मजदूर थे वो उत्तर प्रदेश में वापस आए हैं दूसरे प्रदेशों से, और श्रमिक ट्रेनों से इन्हें वापस लाने का काम जो है वो चल रहा है। ऑलराइट, कुछ और अपडेट हम देख लेते हैं। सोनिया गांधी ने भी बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कोरोना को लेकर उन्होंने तमाम जानकारियां दी हैं। ऑलराइट, यहाँ पर कुछ और अपडेट हम देख रहे हैं। डोमेस डायग्नोस्टिक किट्स के मैन्युफैक्चरिंग की बात आईसीएमआर के जरिए ने कहा है कि जो डायग्नोस्टिक किट्स है उसको बनाने का काम जो है हमारे देश में शुरू हो चुका है और कहा जा रहा है कि अगले छः से आठ हफ्ते में पाँच लाख किट्स हर दिन बन जाने चाहिए। साथ ही कई साइंटिस्ट और कंपनीज हैं जो मिलकर इसकी वैक्सीनेशन को लेकर काम कर रहे हैं। तो ये आईसीएमआर की तरफ से जानकारी जो है वो दी जा रही है। हमीरपुर में भी आज बारह नए केसेस आए हैं और हिमाचल प्रदेश में अब टोटल जो आंकड़े हैं वो एक सौ चौंसठ हो चुका है। दूसरी तरफ अपडेट ये है कि जो एक्टिव कोरोना पॉजिटिव केसेस हैं वो कुछ शहरों और डिस्ट्रिक्ट्स में काफ़ी ज़्यादा हैं। तकरीबन 80 प्रतिशत पाँच स्टेट्स में हैं, साठ प्रतिशत के आसपास पाँच शहरों में है और तकरीबन नब्बे प्रतिशत के ऊपर दस स्टेट्स पर है। तो कुछ इस तरह की अपडेट जो है वो दी गई है। उन्होंने आईसीएमआर ने ये भी जानकारी दी है कि कोरोना पॉजिटिव केसेस जो बढ़ रहे थे, जो उसका ग्रोथ रेट है वो अप्रैल तीन से कुछ डाउन ज़रूर हुआ है। अगर lockdown को नहीं बढ़ाया जाता तो शायद ये आंकड़े डबल ट्रिपल हो सकते थे। और ये भी कहा गया कि आज दिन में एक बजे तक एक लाख से ज़्यादा टेस्ट जो है वो करवाए गए हैं। तो ये काफ़ी अहम है और काफ़ी ज़रूरी है। ऑलराइट, um, दूसरी तरफ uh, हर एक स्टेट में स्टेट लेवल की मीटिंग्स जो हैं वो की जा रही हैं ताकि कोरोना को लेकर क्या कुछ अपडेट है हर एक प्रदेश में इसकी जानकारी मिल जा सके। सुप्रीम कोर्ट में भी आज जितने भी चैम्बर्स हैं उन सबको सैनिटाइजेशन का काम जो है आज वहाँ पर किया गया है। सिलचर क्वारंटाइन सेंटर में भी दो लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जो अभी तक की हम अपडेट देख पा रहे हैं। उत्तराखंड में भी आज दोपहर तक पांच नए केसेस आ चुके हैं।
ऑलराइट, तो फिलहाल ये अपडेट है और कहा जा रहा है कि रमज़ान महीने का ये आखिरी शुक्रवार या जुम्मा है और अगले हफ्ते सोमवार या रविवार को ईद का चांद हो सकता है और इसके तहत भी कई सारी रेस्ट्रिक्शंस जो हैं वो की जा रही हैं और यही ध्यान दिया जा रहा है कि ईद के दौरान कहीं कोई दिक्कत ना आए। और सोशल मीडिया पर स्टेट वाइज कई सारी रेस्ट्रिक्शंस और नोटिसेस जो है वो दी गई हैं। लॉकडाउन के नए गाइडलाइंस भी जारी किए गए हैं। गाज़ियाबाद के डीएम ने भी इस गाइडलाइंस की नई गाइडलाइंस जारी की हैं। कुछ देर पहले उन्होंने ट्वीट कर लॉकडाउन चार के लिए जो गाइडलाइंस है, कुछ और गाइडलाइंस जो है वो उन्होंने जारी कर दी हैं। ऑलराइट, तो फ़िलहाल हम ये अपडेट देख पा रहे हैं। फ़िलहाल ये अपडेट है, बड़ी अपडेट है आज की। दूसरी तरफ विपक्ष ने भी आज अम्फान को राष्ट्रीय आपदा घोषित करने की मांग की है, जिसको लेकर प्रस्ताव जो है वो पास हो चुका है। और बात करें अगर हम बॉलीवुड की तो देखिए आयुष्मान खुराना और अमिताभ बच्चन की फिल्म गुलाबो सिताबो जो कि डिजिटल मीडिया पर रिलीज़ होने जा रही है, इसका ट्रेलर आज जारी हुआ है और काफ़ी मज़ेदार ट्रेलर बताया जा रहा है। इनकी केमिस्ट्री काफ़ी अच्छी बताई जा रही है और लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं और लोगों को इंतज़ार है कि डिजिटल मीडिया पर ये फिल्म रिलीज़ हो और वो अपने दो फेवरेट सितारों को एक साथ पर्दे पर देख पाएँ। और इनफैक्ट हमने ये भी देखा कि कई स्टार्स हैं जिनके घरों में उनके कुछ हाउस हेल्प्स हैं या स्टाफ हैं जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, लेकिन सभी सितारों ने बहुत ही संजीदगी दिखाते हुए खुद को क्वारंटाइन रखा, टेस्ट करवाए और इस इन चीज़ों को वो बहुत सीरियसली फॉलो कर रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और लगातार सोशल मीडिया के ज़रिए अपने फैंस के साथ भी जुड़ रहे हैं और जो एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं तो आ, कोशिश करें कि कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करें जो लोगों में पॉजिटिविटी लाए और लोगों में पॉजिटिव वेज बढ़ाए। कोई भी ऐसी चीज़ पर फॉरवर्ड ना करें जिससे अफवाह हो सकती है, जिससे र्यूमर क्रिएट हो सकती है। सोशल मीडिया इस वक्त स्ट्रिक्ट निगरानी में है, इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। और अगर आप जिस भी जोन में हैं, उस जोन की जितने भी गाइडलाइंस हैं उसको कृपया स्ट्रिक्टली फॉलो करें। अगर आप बाहर निकलते हैं तो आप ग्लव्स और मास्क का इस्तेमाल करना ना भूलें। Thank you so much for watching इस लाइव।